Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel Panacea for competitive examinations and I am PIYUSH. तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम कवर कर रहे हैं dfccil exam के लिए जो आपका customer relations का पर्टिकुलर सेक्शन है, और इसमें आपका भी हम कवर कर रहे हैं crm के टाइप्स और इसका आर्किटेक्चर, ठीक है, कि crm का आर्किटेक्चर क्या है। और मैं आपको एक चीज़ और क्लियर कर दूं, यहाँ पे अभी जो आपका पिछला वाला लेक्चर था यानी कि क्लास नंबर 26 से, यहाँ से आपके जो लेक्चर चल रहे हैं ना, ये है ट्रांजिशनल लेक्चर, ठीक है। क्या है ये आपके ट्रांजिशनल लेक्चर हैं। इनका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि अब हम धीमे धीमे ना crm से शिफ्ट कर रहे होंगे मार्केटिंग के ऊपर, और ये जो लेक्चर्स होने वाले हैं ये आपका बेस बनेंगे मार्केटिंग का। अब आपको पता होगा जब हमने, जब मैंने आपको स्टार्टिंग कराई थी crm की, तब मैंने आपसे बोला था कि मार्केटिंग में और crm में ना बहुत ही थिन लाइन है, because marketing is the initial process of crm, ठीक है। मार्केटिंग जो होती है ना वो स्टार्टिंग की प्रोसेस होती है, एक फर्स्ट स्टेप होता है इस, आ, crm को स्टैब्लिश करने का, ठीक है। तो धीमे धीमे यहाँ पर आपको मार्केटिंग की चीज़ें भी देखने को मिलेंगी, और यहाँ पे जो भी हम पढ़ने वाले हैं वो बेस बनेगा आपकी मार्केटिंग की क्लासेस का। तो ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान में रखो, बहुत अच्छे से चीज़ों को समझना और हर चीज़ को एकदम माइंड में फिट करते जाओ। और मार्केटिंग तो crm में हमेशा से पार्ट रही है, मैंने आपको डायरेक्ट मार्केटिंग बताया, बार-बार यूज़ हुआ ये हमारा। धीमे-धीमे ये जो अंडरस्टैंडिंग आपकी बनी है ना पूरे crm के लेक्चर्स में, ये पूरा आपको फ़ायदा देगी मार्केटिंग में। तो हमें मार्केटिंग में इतनी ज़्यादा क्लासेस नहीं करनी पड़ेंगी जितनी ज़्यादा मुझे crm में करानी पड़ी, क्योंकि आपको मुझे अंडरस्टैंडिंग देनी थी एक, ठीक है। तो ये चीज़ है, यहाँ पे हमें एक थोड़ा सा बेनिफिट मिल जाएगा। और अब हम धीमे-धीमे क्या करेंगे, crm से धीरे-धीरे करके पूरा प्योर मार्केटिंग पे शिफ्ट कर रहे होंगे कुछ क्लासेस में, ठीक है। तो अब इस चीज़ को आप थोड़ा सा माइंड में रख के चलो, सो that आपको मार्केटिंग पढ़ते टाइम में आपको सीधा-सीधा जो मार्केटिंग के टर्म्स है वो इंट्रोड्यूस कराता जाऊंगा। क्लैरिफाइड है बात? चलो शुरू करते हैं आज का सेशन। आज आपकी क्लास नंबर 27 है। इससे पहले अगर आपने 1 टू 26 क्लासेस नहीं देखी हैं तो एक एक करके देख के आओ। मेरे पढ़ाने का तरीका है लैडर फॉर्म में, क्योंकि जब आप पहली करोगे तो आपको दूसरी समझ आएगी, दूसरे करोगे तीसरी समझ आएगी, ठीक है। बहुत ही मैं, मैं हमेशा बोलता हूँ आपसे कि सिस्टमेटिक वे में मैं पढ़ाता हूँ, इसलिए मैंने आपको आर्किटेक्चर ऑफ crm अभी रखा है, क्योंकि जब हम आर्किटेक्चर ऑफ crm पढ़ते हैं ना, वहाँ पर आपको मार्केटिंग भी समझनी पड़ती है। ऑपरेशनल अभी हम सी-, अभी मैं आपको ऑपरेशनल crm, अ, दिखाऊंगा कि उसमें हमें क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या चीज़ें देखनी है, तब आपको पता चलेगा यार ये जो मार्केटिंग है ना, ये तो पूरी की पूरी crm में ही घुसी पड़ी है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं। चलो खैर, अ, शुरू करते हैं यार, ये अपना हो गया। खैर अभी हम यहाँ पे देख रहे थे कि क्या-क्या crm है। वैसे मैंने आपको पिछली वाली क्लास में कई टाइप के बिजनेस ओरिएंटेशन समझाए थे, उससे आपको समझ आया होगा कि सर ये जो स्ट्रेटेजिक crm है ना, इसकी हमें क्या नीड पड़ी, और स्ट्रेटेजिक crm ने हमसे क्या कहा कि यार ये crm जो है ना, ये आपका सेंट्रिक होता है कस्टमर के ऊपर, ठीक है। ये क्या बोलता है, पहले क्या करो, कस्टमर पे सेंट्रिक रहो, और ऐसा नहीं है कि कस्टमर का किसी एक आप पर्टिकुलर कस्टमर को टारगेट करो, आपको सारे सेगमेंट के कस्टमर पे टारगेट करना है और उनके अकॉर्डिंग अपना जो है प्रोडक्शन अलग-अलग सेगमेंट में करना है, ठीक है। ये आपके स्ट्रेटेजिक crm ने बोला, बेसिक था ये।
<clears throat> तो इन्होंने यहाँ पर क्या बोला कि स्ट्रेटजिक सीआरएम में ऐसा भी नहीं है कि आपको ना तो आपको प्रोडक्ट ओरिएंटेड रहना है, ना ही आपको प्रोडक्शन ओरिएंटेड रहना है, ना ही आपको यहाँ पर सेल्स ओरिएंटेड रहना है। इंस्टेड ऑफ that आपको यहाँ पर करना क्या है, आपका जो प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट अगर आप अच्छा बना रहे हो तो उसका कस्टमाइजेशन करो। पहले अपने कस्टमर को पहचानो कि आपका कस्टमर ऐसा कौन सा है, अपने वेल को तो पहचानो पहले, आपके जो कस्टमर्स हैं उनमें से वेल्स को निकाल करके लाओ। इनोवेटर्स तो खैर ज़्यादा पता चलते नहीं है, बट वो जो वेल्स होते हैं ना एट द एंड वही इनोवेटर निकल के आ रहे होते हैं, ठीक है। मैंने आपसे क्या बोला, इनोवेटर जो होते हैं ना उनके बारे में हमें ज़्यादा पता रहता नहीं है स्टार्टिंग में, क्लियर है, क्योंकि इनोवेटर वो होते हैं जो क्या खरीदते हैं, जो बेस्ट मटेरियल जो आपने एकदम से लॉन्च कर दिया और उन्होंने जाके खरीद लिया, इन्हें पैसे की कोई दिक्कत नहीं है ना, इनकी पहले से इच्छा भी नहीं थी, इन्हें ये भी नहीं पता रहता इनोवेटर को कि हमें ये खरीदना था, बस जाके खरीद लिया, ठीक है, बस मार्केट में चीज़ आ गई, बेस्ट है, जाकर के ले ली, ठीक है, क्योंकि कंपनी ने कहा हमने आपको ये बेस्ट चीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं, तो जाकर के इन्होंने ले ली, पैसे की कोई इन्हें दिक्कत होती नहीं है, ठीक है। बट अगर हमें यहाँ पे अपने कस्टमर, अगर हम सीआरएम लगा रहे हैं तो अल्टीमेटली हम वेल को अपना इनोवेटर बना सकते हैं, ठीक है, एट द एंड। तो यहाँ पर ये बात है, फिर आपके एसएससीज हो जाते हैं, है ना। तो ये बात इन्होंने बताई कि आप अपने प्रोडक्ट सेंट्रिक रहो, लेकिन उस बेस के लिए आप पहले कस्टमर तो पहचानो। आपको प्रोडक्शन बेस, प्रोडक्शन सेंट्रिक में इन्होंने कहा ठीक है प्रोडक्शन सेंट्रिक हमें रहना है, लेकिन उसके लिए आपको वैल्यू प्रपोजिशन अच्छा करना है, आपको अपनी सर्विसिंग भी अच्छी देनी है, उस हिसाब से आपको प्राइसिंग रखनी है कि पूरी कॉम्पिटिटर के अकॉर्डिंग जो है आपकी जो वैल्यू प्रपोजिशन है वो अच्छे लेवल पे आए। और आपको सेल्स सेंट्रिक भी रहना है, लेकिन उतना ही रहना है कि आपका वैल्यू प्रपोजिशन अच्छा रहे, ऐसा ना हो कि आप सेल्स में ही चले जाओ और वैल्यू प्रपोजिशन उसकी वजह से गड़बड़ा जाए, ठीक है। तो अच्छी वैल्यू प्रपोजिशन देना भी ज़रूरी है। तो बेसिकली स्ट्रेटेजिक सीआरएम आपका कस्टमर सेंट्रिक था, और दूसरी बात इसने यहाँ पे फोकस किया कि भाई वैल्यू प्रपोजिशन हमें अपना अच्छा देना है। क्लियर हो गई बात। यहाँ पे अब आपको स्ट्रेटेजिक सीआरएम की पूरी अंडरस्टैंडिंग आ गई होगी, ठीक है। इससे रिलेटेड अब आपका कोई भी क्वेश्चन बने आई होप कर लोगे। चलो अब बात करते हैं यार यहाँ पे सेकंड नंबर की। अरे देखो यहाँ पे अब हम बात करते हैं सेकंड नंबर की, जो आपका हो जाता है ऑपरेशनल सीआरएम, ठीक है। क्या आ जाता है अब हमारे पास में, ऑपरेशनल सीआरएम आ जाता है। अब ये जो ऑपरेशनल सीआरएम है ना, बड़े ध्यान से सुनना चीजों को, ये जो ऑपरेशनल सीआरएम है ये तीन बे, बे, देखो ये जो है आपका तीन बेसिस पे बात करता है। पहला बेसिस इसका हो जाता है सर्विस ऑटोमेशन, ठीक है। क्या हो जाता है, सर्विस ऑटोमेशन, क्लियर है। एक होता है बेसिकली, पहला नहीं होता सर्विस ऑटोमेशन, एक पार्ट हो गया इसका सर्विस ऑटोमेशन, दूसरा पार्ट इसका <coughs> क्या है ये, मार्केटिंग ऑटो <coughs> देखो दूसरा वाला आपका हो जाता है मार्केटिंग ऑटोमेशन, ठीक है। क्या हो जाता है, मार्केटिंग ऑटोमेशन, क्लियर है। और फिर आपका थर्ड पार्ट में आ जाता है मार्केट सर्विस हो गया, मार्केटिंग हो गया, अब क्या आएगा एस एफ ए, ठीक है, क्या आ जाता है सेल्स फोर्स ऑटोमेशन। और बेसिकली ये जो ऑपरेशनल सी आर एम है ना, अगर आपसे कभी क्वेश्चन पूछा जाए which of the following is the most important part of the operational CRM, तो क्या बोलोगे भाई एस एफ ए, क्योंकि जो ऑपरेशनल सी आर एम है वो इवॉल्व ही हुआ है आपका एस एफ ए से। मैंने आपको क्या बताया था, धीमे धीमे आपका इंडस्ट्री में टेलीफोनी स्टार्ट हो, अ, टेलीफोनी होनी स्टार्ट हुई। और अगर आपको पेन का फाइव प्रोसेस मॉडल अगर याद आ रहा हो तो वहां पर मैंने आपका इंट्रोडक्शन कराया था ऑपरेशनल सी आर एम का, और फिर मैंने बताया था ऑपरेशनल सी आर एम में क्या-क्या पार्ट आ रहे थे पेन के मॉडल में। अगर आप उन्हें ध्यान से देखोगे तो उसमें हो क्या रहा है, बेसिकली सेल्स फोर्स ऑटोमेशन ही करा रहे हैं हम, ठीक है। वो जो सेल्स फोर्स ऑटोमेशन है ना, it is ultimately what giving us operational CRM, ठीक है। ये सब तो बाद में आया यार, सर्विस ऑटोमेशन, मार्केटिंग ऑटोमेशन, ये तो बाद में इसके पार्ट बने गए, ठीक है। सबसे अगर आपको इंपॉर्टेंट पार्ट पूछा जाएगा तो क्या बोलोगे, एस एफ ए। क्या होता है ये आपका service force automation, service force automation होता है। क्लियर है? अरे बोलो हाँ, क्लियर हो गया। चलो अब यहाँ पर हमें समझना है यार, सबसे पहले उठाएंगे हम यहाँ पे मार्केटिंग ऑटोमेशन, कि ये मार्केटिंग ऑटोमेशन क्या है। और इसके ऊपर ना अभी जो यूरोपियन लॉज हैं, यानी यूरोपियन यूनियन की जो कंट्रीज हैं, उन्होंने 2018 में एक लॉ निकाला था इसके लिए मार्केटिंग ऑटोमेशन को लेकर के। क्योंकि यहाँ पे करते क्या अपना कुकीज़ देखते होगे, क्या करते हो आप, कुकीज़ वगैरह देखते होगे। तो आपने जैसे किसी चीज़ के बारे में सर्च किया, ठीक है, अब मैंने आपको बहुत पहले ये सब का इंट्रोडक्शन कराया था। अब कुकीज़ का मैंने आपको क्या बोला था, कुकीज़ में होता है जैसे आपका डेटा आपसे पूछा जाएगा कि अगर आप ये वेबसाइट यूज़ कर रहे हो तो हम आपका, हम कुछ कुकीज़ प्रोवाइड करेंगे। कुकीज़ का मतलब क्या होता है, इसके बाद में आप जो भी सर्च कर रहे हो आपका डेटा वगैरह वो ये सेव करती रहेंगे वेबसाइट वगैरह। अब होता क्या है कि सपोज करो मुझे यहाँ पे खरीदना है, क्या खरीदोगे, चलो मोबाइल खरीदते हैं आज। यहाँ पे मुझे एक मोबाइल फ़ोन खरीदना है और मैं वो मोबाइल फ़ोन खरीदने के लिए मैंने पहले गूगल किया कि यार मुझे बताओ जरा best mobile phone under twenty thousand कौन कौन से हैं। मैंने देखा एक साइट पे गया, साइट ने मेरी कुकीज़ यूज़ करी तो उसने देखा ये बंदा जो है बार बार जाकर के कहाँ कहाँ क्या क्या यूज़ कर रहा है, क्या देख रहा है। बस उस कुकीज़ को यहाँ पे यूज़ कर लिया जो मार्केटिंग टीम है या फिर मार्केटिंग ऑटोमेशन जो उससे रिलेटेड है कंपनी का, उसने ऑटोमेटेड कर दिया, यानी कि उसने मेरा डेटा पूरा आ, निकालना शुरू कर दिया और उस डेटा के बेसिस पे मुझे एडवर्टीजमेंट आने लगे, ठीक है। मेरे फ़ोन पे या फिर मेरे लैपटॉप से मैं जिससे भी देख रहा था मेरे आ, उस पर क्या आने लगेगा, बार बार ऐड आने लग जाएंगे कि आप ये वाला फ़ोन खरीदो, इस पर इतना परसेंट ऑफ है, ये आज की बेस्ट डील है, best deal of the day. अच्छा आप ना कभी यार एक काम करना, कभी आपको कोई चीज़ खरीदनी हो, ये काम करने के बाद गूगल से सर्च करने के बाद कुकीज़ को ओके करने के बाद में एक काम करना, आपका जो आ, अब नाम बोल सकता हूँ यानी एक करके जो आपकी वेबसाइट होती है ना, ई कॉमर्स साइट है ये आपकी, उस पर आप जाके सर्च करना, दो डिफरेंट फ़ोन से सर्च करना। एक्चुअली आजकल तो लोकेशन का भी डेटा उठा लेते हैं, पहले ऐसा हो जाता था कि अगर आप इस पर क्या करोगे ना, आपने कुछ लेट से फ़ोन सर्च किया हुआ है अंडर ट्वेंटी थाउजेंड किया है, तो उसमें आपको अलग ये best deal of the day दिखाएगा, और अगर आप दूसरे फ़ोन से देखोगे तो वहाँ पर अलग best deal of the day दिखाएगा सेम सेगमेंट में, ठीक है। तो ये किस वजह से होता था, मार्केटिंग ऑटोमेशन की वजह से ही होता था।
फिर आया ये 2018 में एक लॉ, ठीक है, ये हमें यहाँ पे देखना है, क्यों इंपॉर्टेंट है समझ में आ गया। चलो शुरू करते हैं। अब अगर मैं आपसे बेसिक बात करूं मार्केटिंग ऑटोमेशन की, तो इसके तीन पार्ट होते हैं। किसके? मार्केटिंग ऑटोमेशन के, ठीक है। देखो एक तो ये हेल्प करता है हमें किसमें, कैंपेन मैनेजमेंट में, ठीक है। आपने देखा होगा जो हमारी कैंपेन मार्केटिंग होती है या फिर अलग-अलग कंपनीज की कैंपेन चलाई जाती है प्रोडक्ट को लेकर के, तो कैंपेन मैनेजमेंट होता है। वो किसकी वजह, वो किसका पार्ट होता है कैंपेन मैनेजमेंट, वो आपका मार्केटिंग ऑटोमेशन का ही पार्ट होता है। अभी थोड़ा सा समझाऊंगा, पहले इसके टाइप्स लिख लो। कैंपेन मैनेजमेंट हो गया, फिर दूसरा होता है इवेंट बेस्ड, इवेंट बेस्ड, और फिर इसको ना ट्रिगर मार्केटिंग भी बोलते हैं बेसिकली, तो ब्रैकेट में ट्रिगर भी लिख लो, इवेंट बेस्ड या फिर ट्रिगर ट्रिगर मार्केटिंग, क्लियर है। फिर आपका थर्ड नंबर पे क्या आ जाता है इसी के अंदर, मार्केटिंग ऑप्टिमाइजेशन, ठीक है। क्या आ जाता है, मार्केटिंग ऑप्टिमाइजेशन। अब देखो बेसिकली यहाँ पर हो क्या रहा है, पढ़ रहे हैं हम ऑपरेशनल सीआरएम, लेकिन बात हम यहाँ पे कहीं ना कहीं करने लग जाएंगे मार्केटिंग की। इसलिए मैंने बोला अब जो लेक्चर चल रहे हैं ना उसमें आपको मार्केटिंग की समझ भी होगी, हर चीज़ की आपको यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग मिलेगी, फिर ये आपका बेस बन जाएगा। मार्केटिंग में आपको सीधा मॉडल करा दूंगा, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें पूछी जा रही हैं वो सीधे के सीधे करा दूंगा, वो जल्दी ही फिनिश हो जाएगा इसलिए, ठीक है। तो जो भी कराता हूँ ना उसको यार समझा करो, ये नहीं कि सर ये कैसे होगा, ये कब होगा, ये कब होगा, मुझे पता है ना क्या कब करवाना है। हम्म, चलो अब ये देखो, ये इसको नोट डाउन करो, ये पूछा जाता है कि कैंपेन मैनेजमेंट जो है वो किसका पार्ट होता है, तो याद रखना ये मार्केटिंग ऑटोमेशन का पार्ट है और marketing automation is a type of operational CRM, right. Now थोड़ा सा समझते हैं इसको। सबसे पहले मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ मार्केटिंग ऑटोमेशन, इसको मैं एम ए लिख देता हूँ, ठीक है, आप लोग फुल फॉर्म लिखना। अब देखो समझना जरा इस चीज़ को ध्यान से। पहले क्या होता था, पहले अगर हमें मार्केटिंग करनी है, सोचना एक चीज़ को, मार्केटिंग अगर मुझे अपनी चीज़ की करनी है तो पहले, बहुत पहले लेके जा रहा हूँ आपको, 1800 के टाइम पे चलते हैं। चलो आपका ईयर चल रहा है 1800, बात को पहले ध्यान से समझना, नोट्स भी आपको बनवा दूंगा इसके। 1800 के टाइम पे मुझे अगर मार्केटिंग करनी है तो मैं किससे करता था, मैं यहाँ पे पैम्पलेट वगैरह लगाता, ठीक है। क्या करता मैं यहाँ पे पैम्फलेट्स वगैरह लगाता कि अरे भाई देखो मेरा स्टोर खुल गया, यहाँ पे आके आप कपड़े ले लो, अगर मैंने जूस की शॉप खोली है तो जूस ले लो, मैंने यहाँ पे मोबाइल, मोबाइल तो खैर तब नहीं थे, मैंने वहाँ पे आ, क्या किसकी शॉप खोलूँगा, कपड़े की खोल दी, ठीक है, तो वो ले लो जो भी है। तो पैम्पलेट वगैरह मैंने डाल दी और लोगों के घर घर पे जाके पहले पैम्फलेट वगैरह बांटा जा, बांटी जाती थी, तो वो पहले मार्केटिंग होती थी। लेकिन अब धीमे धीमे क्या हुआ कि आपका यहाँ पे इवॉल्व होने लगी सारी चीज़ें और अब हमारे पास आ गए अलग अलग टाइप के सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर आ गए, यानी कि अब हमें यहाँ पे इस चीज़ की भी यूज़ नहीं पड़ा कि भाई मेल करवाना पड़े किसी को बैठा के, कोई बंदा कि ये अकेला बैठ के मेल करेगा। तो अब जो आप देखोगे ना तो वहाँ पर क्या होता है कि ऑटोमेटिकली मेल सेंड किए जाते हैं। आपके कस्टमर का डेटा आपके पास आ गया, आप ईमेल सेंड कर दो, कस्टमर का पूरा आपने डेटा ले लिया, उसमें आप ऑटोमेशन लगा दो कि ये मेल मुझे इन पर्टिकुलर थाउजेंड कस्टमर्स को भेजना है, वो ऑटोमेटिकली आपके मेल जाते रहेंगे सॉफ्टवेयर के थ्रू, ठीक है, मेल जाते रहेंगे या फिर आपको ईमेल हो गया। और दूसरी चीज़ क्या होती है कि यहाँ पे दूसरा सबसे जो इंपॉर्टेंट पार्ट है ना वो होता है इसका कैंपेन मैनेजमेंट। कैंपेन मैनेजमेंट क्या होता है समझना यार ध्यान से। आजकल क्या होता है कि जैसे सपोज करो मैंने आपको जो एग्जांपल बताया, कुकीज़ वगैरह क्या करती हैं, मेरा डेटा ले लेती हैं, ठीक है।
तो इस डेटा को उठाने के बाद में ये कंपनियाँ क्या करती हैं, मुझे टारगेट करके, जैसे मैं ये कस्टमर खड़ा हूँ, ठीक है, अब मैंने तो किया अंडर ट्वेंटी के थाउजेंड वाला मोबाइल फ़ोन यहाँ पे सर्च, लेकिन आप में से कुछ लोग होंगे जिनके पास भैया पैसा भरा पड़ा है, वेल कस्टमर बनोगे कुछ लोग, ठीक है। तो अगला जो कस्टमर आएगा वो सपोज करो वो लेता है, आप लोगों में से कोई उठ के आया, उसने कहा अरे भाई मैं तो एट्टी थाउजेंड के अंदर का फ़ोन लूँगा, आईफोन लूँगा मैं तो, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये कस-, ये बंदा आके बैठा है, तो वो जो यहाँ पे टारगेट कर रहे हैं ना, जो आपकी मार्केटिंग ऑटोमेशन के बा-, मार्केटिंग ऑटोमेशन जो टीम कर रही है, वो क्या करेगी, तो अलग-अलग यहाँ पे प्लान निकालेगी, यानी कि तो अलग-अलग ऑफर निकालेगी, किसको ex-, अ, क्या दो अलग-अलग ऑफर एग्जीक्यूट करेगी, ठीक है। क्या टारगेट करके, एक तो मुझे टारगेट करके कि भाई इस बंदे को चाहिए ट्वेंटी के के अंदर, तो हम इसे ये वाले ऐड दिखाएंगे। फिर इसे ऐड कर, अ, इसको यहाँ पे टारगेट करेगी कंपनी कि इसको चाहिए एट्टी थाउजेंड के अंदर, तो हम इसे यहाँ पे कम से कम एट्टी फाइव थाउजेंड का तो फ़ोन दिखाएंगे ही, ठीक है। और मुझे भी वो यहाँ पे अगर मेरा यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड का बजट है तो वो मुझे यहाँ पे ट्वेंटी टू थाउजेंड तक का भी दिखाएंगे। ये होता है आपका कि अपग्रेडेड वर्जन मुझे बेचेंगे वो धीमे धीमे करके, अप सेलिंग करके, ठीक है ना। अप सेलिंग वाला कॉन्सेप्ट आपको पता ही है। तो ये चीज़ है। तो जब ये होता है कि अलग-अलग कैंपेन डाली जाती है, अब ये तो मैंने आपको अपना एग्जांपल बताया। होता क्या है ना, एक कंपनी के पास ऐसे कैंपेन मैनेजमेंट के थ्रू बहुत सारे कस्टमर्स का डेटा आता है, ठीक है। तो बहुत सारे कस्टमर का डेटा आया तो वो कैंपेन निकालते हैं कि इस टाइप के कस्टमर के लिए चलो एक कैंपेन ये निकाल दी, दूसरे टाइप के कस्टमर के लिए कैंपेन ये निकाल दी। अब उनको करना क्या है कि आपको हर जगह, आप किसी भी ऐप में घुस जाओ, आपको ऐड वही आएंगे कि आपको अगर ये फ़ोन लेना है तो वो लेना ही है। सबसे बढ़िया जो आज के टाइम पे है ना, वो एक करके जो कंपनी है उसका ये मैनेजमेंट है, बाकी फ्लिपकार्ट का तो है ही सही, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। अ, तो इसकी एक बार आप डेफिनेशन लिखो और क्लैरिफाइड होगा किसकी हम बात कर रहे हैं, कैंपेन मैनेजमेंट की, ठीक है। कैंपेन मैनेजमेंट बेसिकली क्या होता है, इससे लैंग्वेज वाले क्वेश्चंस कुछ बन जाते हैं, इसलिए मैं स्पेशली इसकी डेफिनेशन लिखा रहा हूँ। देखो एक बार, इट अलाउज, क्या लिखोगे भाई, इट अलाउज, इट अलाउज, ये क्या करता है भाई, अलाउ करता है मार्केटर्स, जो आपके मार्केटर्स हैं उनको अलाउ करता है to use customer related data, to use customer related data. क्या यूज करना है भाई, कस्टमर रिलेटेड डेटा यूज करने के लिए, in order to develop, in order to develop, क्या डेवलप करना है भाई, आपको डेवलप करना होता है और एग्जीक्यूट करना होता है, ठीक है। डेवलप और एग्जीक्यूट क्या करना है भाई, टारगेटेड, टारगेटेड, देखो राइटिंग वगैरह सबको समझ आनी चाहिए, मैं आपको साथ के साथ बोलता भी जा रहा हूँ, जिसने बोला राइटिंग खराब है उसको उल्टा लटका दूंगा, ठीक है। देखो यहाँ पे develop execute targeted communications and offers, communications and offers, यानी कि यहाँ पर मैंने क्या बोला कि ये क्या करता है ना, कैंपेज मैने-, कैंपेन मैनेजमेंट जो आपका ऑटोमेशन का पार्ट है, ये मार्केटर को हेल्प करता है कि ये कस्टमर का डेटा जो भी है उसको यूज़ करे और फिर अपना कोई स्ट्रेटजी या फिर कम्युनिकेशन या फिर ऑफर डेवलप करे और उसे एग्जीक्यूट करे जो टारगेटेड है, ठीक है। टारगेटेड होगा आपके अलग-अलग कस्टमर सेगमेंट को लेके। अब देखना यहाँ पे जो इसका, अ, टारगेटेड किसको होता है, कस्टमर सेगमेंटेशन, ध्यान देना, कस्टमर सेगमेंटेशन, कस्टमर सेगमेंटेशन, बात को समझ पा रहे हो यहाँ पे? कस्टमर सेगमेंटेशन यानी कि मैंने आप क्या कर दिया, कस्टमर्स को डिवाइड कर लिया कि ये इस टाइप का कस्टमर है, ये इस टाइप का कस्टमर है। तो कस्टमर सेगमेंटेशन क्या करता है, for customer segmentation for campaigning purpose, ठीक है, ये लिख लेना। सीपी का मतलब क्या है, कैंपेन पर्पसेस। इसका क्या होता है भाई कैंपेन पर्पस का, कि ये आपका पॉसिबल होता है एट इंडिविजुअल लेवल, ठीक है, एट इंडिविजुअल लेवल, यानी कि अगर मेरा कस्टमर ऐसा है, सपोज करो मैं यार कार बेचता हूँ, ठीक है, मेरी कंपनी है कार बेचने वाली, या फिर फ़ोन ही उठा लो, चलो फ़ोन बेचने वाली कंपनी है और उसे फ़ोन चाहिए है, बढ़िया अच्छा खासी फ़ोन चाहिए उसे, one lakh one lakh rupees के अंदर फ़ोन चाहिए, तो क्या मैं उसको बस एडवर्टीजमेंट दिखाने से मेरा काम चल जाएगा? नहीं भाई, मैं तो उसके साथ में क्या करना चाहूँगा, मैंने क्या बोला कि उससे आप कम्युनिकेशन करना है आपको। कम्युनिकेशन का मतलब सिर्फ एडवर्टीजमेंट नहीं होता कि ऑफर के थ्रू आपने एडवर्टीजमेंट दिखा दिए, यानी कि अगर वो कस्टमर मेरे लिए इंपॉर्टेंट है तो मैं उससे इंडिविजुअल लेवल पे क्या करूँगा, क्या आपको यूनिक इंडिविजुअल लेवल पे जो यूनिक कम्युनिकेशन होता है ना, वो भी इस्टेब्लिश करना पड़ता है। तो यूनिक क्या लिख दिया, at individual level unique communication is also established, is also established. तो ये वाली चीज़ अब आपको समझ में आई कि कैंपेन मैनेजमेंट में हम क्या करते हैं और ये जो आपका मार्केट मार्केटिंग का जो ऑटोमेशन है ये किस तरीके से हेल्प करता है अलग-अलग कैंपेन को बनाने के लिए, अलग-अलग इंडिविजुअल को टारगेट करने के लिए। इवन यहाँ पर अगर आपका ऐसा हो गया कि एक कस्टमर है जिसे छोटी चीज़ चाहिए, सपोज करो फाइव थाउजेंड के अंदर वाला ही फ़ोन चाहिए है, ऐसे दस पंद्रह हो गए, तो मैं उन्हें बस जो ऐड होता है, मेरा एडवर्टीजमेंट है, वो दिखा कर ही काम चला लूँगा। ऐसा तो है नहीं कि अब मैं सारों को फ़ोन लगाऊंगा बैठ के, या फिर उनके अगर मुझे मेल आए, हाँ मेल आईडी भी मिल जाती है, क्योंकि आप कुकीज़ जब यूज़ करते हैं ना तो उससे बहुत फ़ायदा होता है यार, हाँ, हमें नहीं, हम जो कंपनीज होती हैं उनको बहुत फ़ायदा होता है, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब हुआ क्या कि इसको कंट्रोल करने के लिए ना, पहले आपका डेटा 2018 से पहले जो यूरोपियन यूनियन था वहाँ पे यार ये चीज़ बहुत ही एक्सट्रीम लेवल पे चली गई थी कि कस्टमर का डेटा हर जगह से उड़ाया जा रहा था, कुछ भी यूज़ करें कस्टमर का डेटा उड़ाया जा रहा है। तो यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लॉ आया, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और मैंने आपको याद है क्या एक्रोनेम्स में एक एक्रोनेम कराया था, कुछ याद आ रहा है? ईमेल को अलग अलग जो ईमेल होते हैं वो सिलेक्ट करके भेजने चाहिए। चलो उस एक्रोनेम का नाम बताओ और उसका फुल फॉर्म भी बताओ मुझे, ठीक है। चलो फिर यहाँ पे अब देखो, और इसका जो नाम है भाई वो हो जाता है जी डी पी आर, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको? G D P R act भी बोला जाता है और G D P R law भी बोला जाता है। बेसिकली ये है क्या, देखो जी डी पी आर का सबसे पहले तो फुल फॉर्म समझते हैं। ये होता है जनरल, क्या होता है, general data protection, general data ये हो गया प्रोटेक्शन, देन आर से आपका हो जाता है रेगुलेशन, ठीक है, क्या हो जाता है, रेगुलेशन। अब ये जो आपका जी डी पी आर है ना, जनरल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन है, ये क्या बोलता है, इसने ये आया 2018 में, और इसने क्या बोला कि ये जो अपने जितने भी आप मार्केटिंग ऑटोमेशन करा रहे हो, यानी कि आप कस्टमर का डेटा यूज़ कर रहे हो, सब कुछ आप कर रहे हो, ये सब तो ठीक है, अगर आपको ट्रैकिंग करनी है, यानी कि बेसिकली इन्होंने यहाँ पे उंगली उठाई मार्केटिंग ऑटोमेशन, ऑटोमेशन को मैं ए लिख रहा हूँ, मार्केटिंग ऑटोमेशन ट्रैकिंग पे, यानी कि आप ये जो ट्रैकिंग कर रहे हो वो कस्टमर की कंसेंट से होनी चाहिए। इन्होंने क्या बोला इस लॉ में कि आपको क्या चाहिए, consent of customer, consent of customer आपको यहाँ पर चाहिए होता है। यानी कि अगर कस्टमर की कंसेंट नहीं है तो आप उसका यहाँ पे फर्दर ट्रैक नहीं कर सकते, उसका डेटा यूज़ नहीं कर सकते। तो होता क्या है ना, यहाँ पर आपने देखा होगा कुकीज़ वगैरह जब आपके लिए आती हैं, आप कुकीज़ का ना आगे लिख के आने लगा है कि आपको अगर आप इस साइट पे आगे बढ़ना चाहते हो तो एक्सेप्ट करो कुकीज़ को, या फिर यहाँ पे आपको अलाउ करना होता है। कुछ ऐसे ऑप्शन आते हैं ना कि अगर आप अलाउ करोगे तभी हम आपका डेटा यूज़ करेंगे, ये सब करके। तो ये इस वजह से ही आता है क्योंकि 2018 में यहाँ पर स्ट्रिक्टली आपका एक प्रोटेक्शन रेगुलेशन आया हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। और चलो वो और बताओ, मैंने आपको एक और बताया था कि ईमेल वगैरह आपको याद होगा कि ईमेल वगैरह मैंने अभी ईमेल पे भी कैंपेन वगैरह की जाती है, ठीक है। ईमेल कैंपेज ईमेल कैंपेन मैनेजमेंट उसको बोलते हैं। खैर ईमेल सीएम में भी यहाँ पे आपका एक रूल लगा हुआ है कि अगर आपको यहाँ पे ईमेल अगर आप अपने प्रोडक्ट का भेज रहे हो तो उसके साथ में आपको अनसब्सक्राइब का बटन भी भेजना पड़ेगा, यानी कि अगर कस्टमर को पसंद नहीं है तो वो आपके ईमेल को अनसब्सक्राइब भी कर सकता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, मुझे उसका आंसर चाहिए, बताओ उसका आप एक्रोनिम का नाम बताओ फटाफट से कमेंट करके, ठीक है। चलो ये चीज़ें हो गई, तो आपको अब क्लैरिफाइड हुआ होगा, यहाँ से जो क्वेश्चंस बनते हैं वो भी समझ में आए होंगे। नाउ ये जो कैंपेन मैनेजमेंट है ना, इसके कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स होते हैं और बिल्कुल सीरीज में इनको याद रखना, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बनता है कि कैंपेन मैनेजमेंट में क्या पहले होता है क्या बाद में होता है, इसका सीक्वेंस एक बनता है आपका कैंपेन मैनेजमेंट का सीक्वेंस। तो इसे लिख लो, sequence of campaign management in किसमें, मार्केटिंग ऑटोमेशन यानी कि एमए में। बोलो हाँ, यहाँ तक समझ में आया है ना पूरा। देखो अब टोटल इसके जो स्टेप हैं वो होते हैं सेवन। कितने स्टेप होते हैं? सेवन स्टेप होते हैं, जिसमें से सबसे पहला हो जाता है आपका वर्क फ्लो, ठीक है। वर्क फ्लो का मतलब होता है कि आपको पहले अपनी कैंपेन मैनेजमेंट यानी कि आपको डेटा वगैरह वो सब ठीक है, फिर आपको एक कैंपेन बनानी होगी, तो उस कैंपेन को बनाने के लिए आपका क्या वर्क फ्लो रहेगा, क्या डिजाइन रहेगा, वो सब इसमें देखा जाता है वर्क फ्लो में, ठीक है। यानी कि आपका प्रोसेस जो है कैंपेन डेवलपमेंट की वो कैसे आगे बढ़ेगी, ठीक है, ये सब आता है आपका। जैसे बजट कितना आपका इसमें रहेगा, इस पूरी कैंपेन करने में क्या आपका बजट रहेगा, क्या ये सब रहेगा, ठीक है। तो ये सब आपका देखा जाता है वर्क फ्लो में, ठीक है। इसके बाद में जो सेकंड स्टेप आता है वो आ जाता है सेगमेंटेशन एंड टारगेटिंग का। याद आ रहा है सेगमेंटेशन एंड टारगेटिंग, यानी कि आपको अपने जो भी आपने डेटा उठाया हुआ है ना कुकीज़ के थ्रू या फिर जो भी है आपके पास डेटा आया है, उसको आपको सेगमेंटेशन कर लेना है कि भाई ये कस्टमर ने इतना ये सर्च किया है, इसको हमें ऐसा करना है, इसको ऐसा, इसको ऐसा, अलग-अलग क्लासेस में बांट लो। उसके बाद में थर्ड पॉइंट पे क्या आता है, मैंने बोला आपको कुछ ये भी दिखेगा कि ये कस्टमर अपने लिए इंपॉर्टेंट है, ये ले सकता है सामान को और काफ़ी बढ़िया वैल्यू हमारी कंपनी को प्रोवाइड करेगा। तो हम क्या करते हैं, पर्सनलाइजेशन बोल देते हैं उसको, ठीक है। क्या बोल देते हैं, पर्सनलाइजेशन। देखो पर्सनलाइजेशन का मतलब क्या है कि हम उससे पर्टिकुलरली यानी कि हम उससे बिल्कुल टारगेट करके बात करेंगे या फिर उस वो जो हमारा इंडिविजुअल है ना, उसको हम अलग से स्पेशली कुछ ऐड दिखा रहे हैं, उससे अलग से हम कम्युनिकेट कर रहे हैं, उसको हम टारगेट करके कुछ मेल वगैरह भेज रहे हैं। तो इससे क्या होता है, कम्युनिकेट किया जाता है इंडिविजुअल लेवल पे, ठीक है, इंडिविजुअल लेवल पे। अब आप कहोगे सर यहाँ पे जो है कस्टमाइजेशन वर्ड का यूज़ क्यों नहीं किया, तो डियर यही तो यहाँ पे मजा है कि आपका जो पर्सनल पर्सनलाइजेशन का मतलब हुआ कि आप पर्सनल अटेंशन तो दे रहे हो, लेकिन कस्टमाइजेशन में होता है कि आपका वो कस्टमर बना हुआ है, आप उसे कुछ प्रोडक्ट देने वाले हो कस्टमाइजेशन में, या फिर कोई सर्विस देने वाले हो। यहाँ आप कोई प्रोडक्ट या सर्विस नहीं दे रहे हो, यहाँ तो आप अपनी कैंपेन चला रहे हो। शब्द का जो सिलेक्शन होता है ना वर्ड्स का, वो बहुत मायने रखता है, ठीक है, इसलिए बोलता हूँ हमेशा वर्ड्स पे ध्यान देना है। देखो अब नेक्स्ट वाला जो फोर्थ इसमें स्टेप आ जाता है वो होता है एग्जीक्यूशन का, यानी कि अब आपने सब कुछ देख लिया, सेगमेंटेशन वगैरह कर लिया है, तो अब आपको क्या करना होगा, एग्जीक्यूशन करना होगा कि भाई ये मेरा टारगेटेड कस्टमर है, इसके पास ये मेल करना है, या फिर आपकी जो टीम उससे बात कर रही है, या फिर आपका ऑटोमेटेड होके मेल्स वगैरह जा रहे हैं, जो भी है, ठीक है, वो एग्जीक्यूशन के स्टेप में आ जाएगा। फिर आपका फिफ्थ स्टेप पे आ जाता है मेजरमेंट, ठीक है, क्या आ जाता है फिफ्थ नंबर पे आपका मेजरमेंट आ जाता है। यानी कि यहाँ पर आप देखते हो कि मैंने जितने अलग-अलग सेगमेंट पे कस्टमर को यहाँ पे अपनी जो भेजा था, जैसे मैंने ऐड वगैरह दिखाए, इतने सारे ऐड दिखाने का इतना <coughs> इतने सारे ऐड दिखाने का इतना पैसा लग गया, या फिर मैंने उस कस्टमर को मेल्स वगैरह भेजे, उस सॉफ्टवेयर में जो पैसा लगा, वो हम फिर देखते हैं कि किस सेगमेंट से कितना रिस्पॉन्स आया है। ऐसा ना हो कि हमने यहाँ पर जिस कस्टमर को सोचा था वो हमारा सेवेंटी के वाला फ़ोन लेगा, उसने तो कुछ लिया नहीं, जबकि जो हमारा टेन के वाला जिसे हमने फ़ोन को टारगेट किया था कि ये हमारा टेन थाउजेंड वाला फ़ोन लेगा, उनमें से कई सारे कस्टमर ने हमारा फ़ोन ले डाला। तो जिससे क्या होगा ना, जब हम मेजरमेंट करते हैं तो हमें पता चलता है कि अगला वाला जो हमारा कैंपेन मैनेजमेंट होगा, अगली वाली जो हम कैंपेन करेंगे उसमें हमें इन्हीं को मतलब टारगेट करना है, ये वाले हमारे ज़्यादा अच्छे कस्टमर हैं, ये तो बस ऐसे ही है, इसको हमें ज़्यादा ध्यान नहीं देना। यानी कि फिर आपका क्या होगा ना, आपका ध्यान यहाँ से यहाँ शिफ्ट होगा। ऐसा नहीं है कि आपको जैसे ज़्यादा जो आपकी कंपनी को ज़्यादा वैल्यू देगा वो हमेशा लेगा ही लेगा, ठीक है। तो मतलब इस तरीके से एक आइडिया लगाया जाता है, हाइपोथेटिकल होती है ये सारी चीज़ें, ठीक है। अब एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखो कि हम फ्यूचर के लिए जो भी योजना बनाते हैं, जो भी प्लान बनाते हैं, वो हमेशा हाइपोथेटिकल होता है। अभी आप अपने लिए बना लो टाइम टेबल, आप सोचोगे कि मैं कल जो है पूरा ट्वेंटी आवर्स पढ़ डालूंगा, बिल्कुल एकदम धुआं धुआं कर दूंगा, तो वो एकदम से नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये क्या है, आपके हाइपोथेटिकल विचार हैं, राइट। उसके लिए आपको डेली डेली, अगर आपने अभी तक पढ़ना स्टार्ट नहीं किया, अभी आप डेली सिक्स आवर पढ़ते हो, फिर एकदम से ट्वेंटी आवर कैसे पढ़ोगे? And it is not about hours, ये आपकी कंसंट्रेशन के ऊपर है। अब ऐसा भी नहीं है कि आपको यहाँ पे पूरे बीस घंटे बैठ के बस देखना है सामने, बस बुक को देख रहे हो बस, है ना, ऐसे देखा दाखी नहीं करनी, उसको पढ़ना भी है, राइट। तो खैर यार, मेजरमेंट की बात हो गई, अब सिक्स नंबर पे आते हैं। और हाँ, जो भी मैं एग्जांपल देता हूँ ना, उसको रिलेट करते हुए चलना हमेशा, ये आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में ना हेल्प करेगा।
नेक्स्ट वाले पे आ रहे हैं मॉडलिंग। मॉडलिंग की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाए, इसमें हमारा जो भी रिजल्ट आया है ना कैंपेन का, उसे हम कैसे लगाते हैं, स्टैटिस्टिकली लगाते हैं, ठीक है। स्टैटिस्टिकली अरेंजमेंट किया जाता है आपके कैंपेन रिजल्ट्स का, arranging of campaign results. Campaign results को हमने क्या किया भाई, स्टैटिस्टिकली अरेंज कर दिया, तो ये आ जाता है मॉडलिंग में। नाउ अच्छा, स्टैटिस्टिकली समझते हो ना, ग्राफ वगैरह के बेसिस पे ऐसे हमने चार्ट बना दिया, ग्राफ बना दिया, या फिर हमने पाई चार्ट बना दिया, ये सब स्टैटिस्टिकली में आ जाता है। नाउ सेवन्थ वाले नंबर पे आते हैं, तो ये आपका लास्ट स्टेप होता है रिपोर्टिंग का, यानी कि आपने मॉडलिंग करके आपका जो रिजल्ट वगैरह है वो सब कर लिया, लेकिन अब आपको क्या करना है, इस ऑटोमेशन या फिर इस कैंपेन से आपका जो भी रिजल्ट निकला उसको क्या करना होता है, रिपोर्ट करना होता है आपको, मतलब जो भी मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग जिसे रिपोर्ट करना हो वो रिपोर्ट बना के आपको डालनी होती है, रिपोर्टिंग वाला स्टेप हो गया, ठीक है। तो ये होते हैं टोटल सेवन स्टेप किसी भी कैंपेन मैनेजमेंट के, और ये पार्ट किसका होता है, एम ए का, यानी कि मार्केटिंग ऑटोमेशन का होता है, समझ गए क्या। और ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है मार्केटिंग का। अब देखो यार, इसके अलावा अब आपको मार्केटिंग ऑटोमेशन का जो सेकंड वाला टाइप होता है ना, जैसे मैंने आपको इवेंट मार्केटिंग बताया था, ये बड़ा ही मतलब क्या बताऊं इसे, देखो थोड़ा सा समझते हैं इसको। इसमें क्या होता है ना, ये बड़ा मज़ेदार है इवेंट मार्केटिंग, या फिर इसको क्या बोलते हैं, ट्रिगर। अब अगर आपने ये ट्रिगर, अब आपने अगर अच्छे से सारी चीज़ें रिवाइज की है ना, तो आपको क्लास नंबर मैंने आई थिंक सिक्स या सेवन्थ में कोई चीज़ बताई थी ट्रिगर करके, ठीक है, जब मैं आपको एक्रोनेम्स पढ़ा रहा था। ट्रिगर आई थिंक ये स्पिन, ये स्पिन याद है क्या आपको? स्पिन में मैंने क्या बताया था आपको, वो क्या करता है, परसुएड करता है, आपको डराएगा धमकाएगा, फिर कहेगा सामान ले लो हमारे से, आपकी ज़िंदगी भली हो जाएगी, है ना। तो इस चीज़ को थोड़ा सा माइंड में रखना, इसका कॉन्टेक्स्ट अपने माइंड में थोड़ा सा लगा के रखना। अब इसको समझते हैं। देखो बड़े बड़े ही ध्यान से यहाँ पे मेरी बात सुनना। यहाँ पर क्या हुआ, सपोज करो दिवाली का टाइम है, ठीक है, क्या चल रहा है, दिवाली का टाइम है और आप बड़े ही खुश हो, ठीक है, खुश होकर ही घूम रहे हो। आपको एक कॉल आती है, कॉल किसकी आती है कि सर अगर आपको गोल्ड खरीदना है तो ये बिल्कुल राइट टाइम है और हम आपको आज क्या कर रहे हैं, फाइव परसेंट का यहाँ पे ऑफ दे रहे हैं। या फिर ऐसा हो जाएगा कि अगर आप हमसे क्या करोगे, अ, अगर आप हमसे हंड्रेड ग्राम सोना खरीदते हो तो हम आपको एक गोल्ड कॉइन फ्री दे देंगे, ठीक है। या फिर आप अगर हमसे वन के जी यहाँ पर सिल्वर खरीद लेते हो तो क्या होगा, हम आपको वन सिल्वर या one gold one gold coin जो है वो फ्री दे देंगे, या फिर आपको कुछ रिवॉर्ड पॉइंट्स दे दिए जाएंगे। अब कंडीशन समझना, यहाँ पर आपका इवेंट क्या है, दिवाली का टाइम है। दिवाली के टाइम क्या होता है ना, सोने की खरीदारी को बड़ा ही शुभ माना जाता है और इस टाइम पे प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा होगी कि आपका सोना खरीदने का मन बन जाए। तो बस यही देख के आपको क्या दे दिया इन्होंने, ऑफर भी चिपका दिया आपके सामने। देखो अब टाइम भी है, फैमिली बड़ी खुश घूम रही है, आप भी खुश घूम रहे हो, आपकी नई नई नौकरी लगी हुई है और हर जगह खुशी का माहौल है, dfccil में आप बढ़िया जॉब भी कर रहे हो, ठीक है।
अब यहाँ पर क्या हुआ कि आपका मन हो जाएगा कि ठीक है यार खरीद लेते हैं सोना वगैरह, जो मम्मी पापा हैं वो भी खुश हो जाएंगे कि चलो बेटे ने जो है सोने में इन्वेस्टमेंट कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से जो कंपनीज होती है ना वो ट्रिगर पॉइंट्स तलाशती हैं, कुछ ट्रिगर कंडीशंस होती हैं, एक कॉन्टेक्स्ट होता है कि इस कॉन्टेक्स्ट में अगर आपको ऑफर दिया जाएगा तो इस केस में आप उसका फ़ायदा उठाओगे ही उठाओगे, ठीक है। तो ये आ जाता है आपका इवेंट मार्केटिंग में, या फिर इसको क्या बोला जाता है, ट्रिगर मार्केटिंग। एक और पॉइंट बताता हूँ, सपोज करो यहाँ पर मैं, मैं मैंने जो है यहाँ पे एक क्रेडिट कार्ड लिया हुआ है, ठीक है। क्या किया है मैंने, क्रेडिट कार्ड लिया हुआ है और फिर मैं यहाँ पे मैंने काफ़ी टाइम से क्रेडिट कार्ड यूज़ कर रहा था। सपोज करो मैंने दो साल से मैं यूज़ कर रहा हूँ। फिर मैंने उसके कॉन्टैक्ट, उसका जो कस्टमर केयर वाला है उसको मैंने कॉल करी और मैंने बोला एक बात बताओ, आप यहाँ पे मुझे कितना इंटरेस्ट चार्ज कर रहे हो यहाँ पे, ठीक है, आप मतलब कितना इंटरेस्ट लगा रहे हो, ठीक है। क्या हुआ, उसने बोला कि मैं आपको सिक्स परसेंट इंटरेस्ट लगा रहा हूँ। तो इससे क्या होगा ना कि उसको यहाँ पे एक इवेंट मिल जाएगा कि यार ये कहीं ऐसा तो नहीं है कि यह बंदा कहीं दूसरे पे शिफ्ट हो जाए, कहीं कहीं आपके कॉम्पिटिटर पे शिफ्ट हो जाए, कहीं ऐसा कोई बैंक तो नहीं है जो बढ़िया अच्छा और क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन प्रोवाइड करवा रहा हो। तो वहाँ पे वो क्या करेगा, आपको कुछ ऑफर वगैरह प्रोवाइड करेगा, ठीक है। क्या करेगा, ऑफर देना स्टार्ट करेगा। एक कंडीशन और बताता हूँ क्रेडिट कार्ड से क्या हो सकती है। सपोज करो आपने आ, आपके आपने वन ईयर में जो आपका क्रेडिट कार्ड है वो बीस से भी कम बार यूज़ किया, ट्वेंटी टाइम्स से भी कम टाइम यूज़ किया, इसका मतलब है कि आप बहुत कम यूज़ कर रहे हो, तो हो सकता है कि आप क्रेडिट कार्ड यूज़ करना ही छोड़ दो। तो बैंक को जो फ़ायदा होता है ना वो क्रेडिट कार्ड से बहुत फ़ायदा होता है। अब क्या होगा, वो यहाँ पर अब बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि वो आपसे क्या कहेगा कि अगर आप क्या करोगे, इस अपने कार्ड को बार बार यूज़ करोगे तो आपको रिवॉर्ड्स मिलेंगे, आपको अल्टीमेटली बहुत ज़्यादा ऑफर मिलेगा, या फिर ये मिलेगा वो मिलेगा। अगर आप इतनी बार यूज़ करते हो वन ईयर में, अगर आप 24 प्लस टाइम यूज़ कर लेते हो हमारा क्रेडिट कार्ड, तो फाइनल में आपका जो है इतना डिडक्शन हो जाएगा या इतना पैसा कम हो जाएगा, या फिर ये ऑफर मिलेगा वो ऑफर मिलेगा। ये सब होती है आपकी इवेंट मार्केटिंग। यानी कि यहाँ पर कस्टमर ने थोड़ी सी बात इनिशिएट करी और फिर उसी को यहाँ पे क्या हो गया, इवेंट मान करके आपका, या फिर उसको ट्रिगर करके यहाँ पे आपकी मार्केटिंग शुरू हो जाती है। अरे बोलो हाँ क्लियर है क्या? या फिर आपका सपोज करो क्या हुआ कि आपके बच्चे का हैप्पी बर्थडे है, ठीक है, क्या हुआ आपका हैप्पी बर्थडे है, हैप्पी बर्थडे आप मनाने चले गए, ठीक है, बर्थडे आपका हैप्पी बर्थडे है किसका, सपोज करो आपके बच्चे का हैप्पी बर्थडे है, तो क्या करोगे इस केस में? सपोज करो आप, आप गूगल पे या फिर आप कुछ भी सर्च कर रहे हो, किसी सर्च इंजन पे आपने सर्च करना शुरू किया कि छोटे बच्चे की मुझे ड्रेस चाहिए है, छोटे बच्चे के लिए कॉस्ट्यूम चाहिए है, या फिर छोटे बच्चे के लिए मुझे बाइक चाहिए है, राइट। तो ऐसा कुछ देख रहे हो तो आपको कहीं ना कहीं यहाँ पे आइडिया पड़ेगा कि आप बच्चे के लिए कुछ लेना चाह रहे हो, आपने हैप्पी बर्थडे के लिए कुछ, सपोज करो आपको ये कुछ भी नहीं लिया, आपने क्या कर लिया, हैप्पी बर्थडे कैंडल ऑर्डर कर ली सेवन ईयर के बच्चे के लिए, तो उन्हें वहाँ पे बस ट्रिगर पॉइंट मिल गया कि अरे भाई इनके बच्चे का बर्थडे होगा, चलो एक काम करते हैं इनको और भी यहाँ पे चिपकाया जाए आइटम। तो आपको कॉल आएगी कि अरे सर अगर आप हैप्पी बर्थडे का पूरा पैकेज लोगे तो आपको यहाँ पे केक से लेकर के गिफ्ट तक का पूरा हैम्पर मिल जाएगा बच्चे के लिए जिसकी एज हो सेवन टू एट ईयर्स। तो बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि आप पूरा का पूरा पैकेज ले लोगे। अरे बोलो हाँ, इतने एग्जाम्पल में बात समझ आई नहीं आई? तो यहाँ पर अब फटाफट से लिख लो आप।
हाँ, इसकी इसमें आपका एक पॉइंट पूछा जाता है जो थ्योरी में, तो it occurs यानी कि जो आपका ट्रिगर मार्केटिंग है या फिर आपकी जो इवेंट मार्केटिंग है, ई लिख रहा हूँ, तो it occurs ये कब होती है, it occurs when an event, it occurs, क्या हो रहा है ये, when an event क्या होता है भाई, जब आपका कोई भी event triggers a communication, triggers a communication, triggers a communication, किस किस के बीच में होगा कम्युनिकेशन या फिर ऑफर, ठीक है। अब ये जो है बेसिकली क्या करता है, जब आपका कोई कम्युनिकेशन होना स्टार्ट कर जाए, ट्रिगर कर जाए, यानी कि आपने कोई चीज़ सर्च करी, कि कभी आपने कॉल करी, कुछ ऐसा काम कर दिया कि जिससे ऑफर मिलने आपको स्टार्ट होगा या फिर ये सब बातें, है ना। तो ये जो है आपको एक पॉइंट और इसमें लिखाना पड़ेगा मुझे, क्या लिखोगे इसको, इस तरीके से लिखो, इट is started by, ठीक है, क्या लिखोगे, it is started, यानी कि ये स्टार्ट कैसे होती है, इवेंट बेस्ड मार्केटिंग कहाँ से शुरू होती है, कैंपेन में तो आपने क्या क्या कैंपेन चला ली अपनी, ठीक है, बट ये कहाँ से स्टार्ट होती है, तो it started by customer behaviour, यानी कि कस्टमर जैसा बिहेवियर कर रहा है ना, उस हिसाब से आपकी ये स्टार्ट होती है। बात की गहराई तक आप पहुँच पा रहे हो। जैसे कि मैंने आपको क्रेडिट कार्ड वाला ऑप्शन बताया, मेरी फ्रीक्वेंसी कम है तो मेरा बिहेवियर ऐसा हो गया कि उन्हें मुझे बात, उन्होंने ये ट्रिगर कर गया, या फिर ये उस इवेंट को इसने जन्म दे दिया कि वो सामने वाला जो है उसने मुझे फ्रीक्वेंसी प्रोग्राम देने स्टार्ट किया, फिर फ्रीक्वेंसी रिवॉर्ड देने स्टार्ट कर दिए। अरे बोलो हाँ, क्लैरिफाइड हो रही है क्या बात? तो ये क्या हो गया आपका, स्टार्ट होता है कस्टमर के बिहेवियर पे, और या फिर आपकी क्या हो कॉन्टेक्चुअल यहाँ पे कोई सिचुएशन हो और कॉन्टेक्चुअल सिचुएशन बन जाए। क्लियर है? जैसे कि आपका बर्थडे वाला एग्जांपल दिया मैंने, समझ में आता है क्या? अब आपको एक और छोटा सा एग्जांपल बताता हूँ आपको। अगर आप अब पता नहीं होता नहीं होता होता है या नहीं होता है, पहले क्या था जब आइडिया की सिम आती थी ना, आइडिया में और एयरटेल में ये बहुत करते हैं, शायद जियो में भी करते हैं, काफ़ी मोबाइल कंपनीज ये यूज़ करती हैं। क्या करते हैं ये लोग कि जो आपका, जैसे आप किसी सिम में ना डेटा मत डलवाओ, डेटा मत डलवाओ, बहुत दिन तक डेटा मत डलवाना, तो ये क्या करेंगे ना आपको अल्टीमेटली तीन महीने अगर आप नहीं डलवाते हो ना, तो थ्री मंथ के बाद आपको फ्री हंड्रेड जी बी या वन जी बी डेटा दे देंगे आपको एक सेवन डेज़ के लिए, और कहेंगे सेवन डेज़ के लिए आपका ये डेटा मिला है आपको, आप इसको यूज़ करिए और बढ़िया डेटा मिलता है और वन जी बी बढ़िया फास्ट स्पीड चलती है इसमें, और उसके बाद में आपको फिर अपना रिचार्ज कराना पड़ेगा। तो ये होते हैं कुछ ट्रिगर पॉइंट्स, ठीक है। तो I hope अब समझ में आ गया होगा यार। तो ये हो गए आपके दो पॉइंट, कैंपेन वाला हो गया, इवेंट वाला हो गया। नाउ अगर मैं यहाँ पे आता हूँ अपने मार्केटिंग, ये देखो क्या बात कर रहे थे हम, मार्केटिंग ऑटोमेशन की, ये सब इसी के पार्ट हैं, ठीक है। तो और ये बेसिक भी बनेगा आपकी मार्केटिंग का, इसलिए इतनी सारी चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है ना। तो ये मत सोचना कि ये सीआरएम का है, ये ऐसा होगा वैसा होगा, सीआरएम में तो पूछेगा ही पूछेगा, मार्केटिंग में भी आपका यही जो मैं समझ आ रही है ना, यहाँ पे आपकी जो अंडरस्टैंडिंग बन रही है ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो <coughs> तो देखो यहाँ पर आपने <coughs> यहाँ पर आपने दो तीन चीज़ें देखी। अब इनको यहाँ पर ना ऑप्टिमाइज करने के लिए, जैसे एक कंपनी ने ना एक कैप लगा दी कि मुझे एक पर्टिकुलर कस्टमर है, ठीक है, ये एक कस्टमर है, अब मैं इसको ऑफर तो दूंगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि यार ये हर बार बंद कर दे। अब आप सोचो कि डेटा आपको हर कंपनी हर तीन महीने में देती रहे पूरे एक साल तक, ऐसा नहीं होगा। क्या करती है कंपनी, वो उस कस्टमर को कैप कर देगी कि मैंने इस कस्टमर को एक बार ऑफर दे दिया, अगली बार नहीं देना है, या फिर एक साल में बस तीन बार ऑफर देना है इसको, दो बार देना है ऑफर जब ये कम हो जाएगा। जैसे इवेंट वाले मैंने आपको बताया ना, तो इन सभी को मैनेज करना यार ये फिजिकली बहुत इंपॉसिबल टास्क है, ठीक है, बहुत कॉम्प्लेक्सिटी आ जाती है। तो यहाँ पर क्या किया जाता है ना, जो आपका ऑप्टिमाइजेशन वाला पार्ट आ जाता है, यानी कि यहाँ पे आपका मार्केटिंग ऑप्टिमाइज्ड सॉफ्टवेयर का यूज़ किया जाता है। किसका यूज़ करते हैं? मार्केटिंग ऑप्टिमाइज्ड सॉफ्टवेयर का। क्लियर हो रही है बात? तो यहाँ पर आपका जो मार्केटिंग ऑप्टिमाइज्ड सॉफ्टवेयर होता है ना, इसमें आपका कस्टमर को आपको ईमेल करना है, टेक्स्ट मैसेज करना है, कुछ प्री रिकॉर्डेड कॉल करनी है। इवन आप देखोगे ना तो इंडिया में तो शायद ये कल्चर अभी आ, नहीं आया है, अगर आप में से किसी को आई हो तो बताना। वैसे जो अदर होते हैं ना, वहाँ पे आपको प्री रिकॉर्डेड कॉल आती है। I think यार फ़ोन वाली कंपनीज करवाती हैं प्री रिकॉर्डेड कॉल, है ना। आ, मुझे एग्जांपल अभी एज ऑफ इंडिया का तो याद नहीं आ रहा, क्योंकि मेरे एस्पेक्ट में शायद एक बार फ़ोन से ही वो जो पोस्ट पेड वाला कनेक्शन होता है उससे एक बार शायद रिकॉर्डेड कॉल आई थी। तो ये जो ऑटोमेटेड कॉल होती हैं खैर वो भी आती हैं इसमें, ठीक है, मोस्टली फॉरेन कंट्रीज़ में तो यार ये देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये सब आपका किसमें आ जाता है, मार्केटिंग ऑटोमेशन का पार्ट होता है। समझ में आ रहा है? तो अब ये मार्केटिंग ऑटोमेशन जो एक चीज़ है ना, ये कितनी वाइड हो जाती है। और अगर मैं इवेंट वाले में एक बात बताऊँ ना, तो आपकी जो मूवीज़ होती हैं, फिल्म्स होती हैं, ये कब आपकी रिलीज़ होती हैं? ये होती हैं फ्राइडे को रिलीज़। क्यों होती हैं? क्योंकि सैटरडे और संडे को होती है छुट्टी, तो जो कस्टमर होता है ना वो यहाँ पे उसके जाने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। तो हर चीज़ में कहीं ना कहीं आपका ट्रिगर पॉइंट देखे जाते हैं। अब इसी जब हम ट्रिगर पॉइंट पे आगे चलते हैं ना, तो अब आ जाती है बात टच पॉइंट्स की, ठीक है। क्या होती है? टच पॉइंट्स होते हैं कई सारे। बस अब ये जो टच पॉइंट्स आ गया ना, अब हमें इसके ऊपर बात करनी है और ये बात करेंगे हम नेक्स्ट वाली क्लास में, क्योंकि और हाँ टच पॉइंट्स जो है ना, अब वो यार मार्केटिंग में भी यूज होते हैं और आपके सीआरएम में भी यूज होते हैं। तो इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ, अब जो है ना हम यहाँ पे धीरे धीरे सीआरएम से बढ़ रहे हैं मार्केटिंग की तरफ। हर चीज़ को आपको समझते जाना है बहुत ही अच्छे से, ठीक है। क्लैरिटी आ रही है, समझ में आ गया ये आपका मार्केटिंग ऑटोमेशन क्या है और कैसे ये आपका ऑपरेशनल सीआरएम का पार्ट बन गया। तो ये वाला जो आपका एस्पेक्ट है ये फिनिश हो गया, ठीक है, खत्म हो गया। अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे आपका नेक्स्ट वाली क्लास में एसएफए। ये समझना यार बहुत ज़रूरी है और इससे क्वेश्चंस, बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है ना। सीआरएम का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका एसएफए। Then हम देखेंगे एनालिटिकल का पार्ट, then आपका बैलेंस्ड स्कोर कार्ड जो बीएससी है। इसके बाद धीमे धीमे जो मार्केटिंग के टर्म्स है ना वो इसमें इंट्रोड्यूस होते रहेंगे, फिर हम प्योर मार्केटिंग पे भी शिफ्ट कर जाएंगे। मेरी बात को समझ पा रहे हो ना सभी लोग, ठीक है, क्लैरिफाइड है सब कुछ। तो बस आप लोग अच्छे से पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। और एक्चुअली अभी क्या है कि मुझे हो सकता है कि कल, कल की, इसके कल के बाद जो परसों है ना, उससे मुझे दो तीन दिन के लिए एडमिट होना पड़े, कुछ बेसिक सी बात है, कुछ नॉर्मल टेस्ट वगैरह के लिए, ठीक है। हॉस्पिटल में डाल लेते हैं वो लोग दो तीन दिन के लिए टेस्ट वगैरह का, तो वो मुझे कुछ चेकअप वगैरह कराने हैं, तो उसके लिए आपकी एक दो दिन क्लास ऑफ रहेगी। फिर हम जो है इसको बिल्कुल आगे बढ़ाते चलेंगे। अब ना ये मत सोचना ये सीआरएम का है, सीआरएम की क्लास चल रही है। अब हम <coughs> अब हम धीमे धीमे शिफ्ट हो रहे हैं सीआरएम से किसकी तरफ, मार्केटिंग की तरफ, ठीक है ना। तो हर चीज़ को बहुत ही एस्पेक्ट में आपको बिल्कुल माइंड में घुसाते हुए जाना है, ठीक है। और जुलाई जुलाई में हम अपना ये पूरा सीआरएम मार्केटिंग फिनिश कर लेंगे, इसकी कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। आपको पता है, मैं आपको एक बात बताऊं यार, मैं, मैं एक्चुअली में ना ये वन टू मंथ की जो मैंने, ये आपका फोर्टी फाइव डेज़ की जो मैंने लीव ली हुई थी, ये ली थी एक्चुअली कि ये मुझे बेसिकली कुछ आश्रम वगैरह में जाके रहना था तबीयत के लिए। लेकिन फिर चीज़ें जो है इस तरीके से बन गई कि आपका ये भी कंप्लीट होना है, पेपर भी आपका टाइम से नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, तो बस इसी में लगे पड़े हैं। तो आपका सिलेबस कंप्लीट करने की जल्दी तो मुझे भी है, लेकिन जल्दी का मतलब ये नहीं होता कि चीज़ें उड़ा दो, ठीक है। समझ पा रहे हो मेरी बात को? तो ये सब चीज़ें हैं यार। अब बस, और हाँ, आप मेहनत करो यार, मेहनत का ना कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। अगर जो चीज़ जितनी है ना वो करनी ही पड़ेगी। और इवन अभी भी ना कई बच्चे स्कोर कर रहे हैं। एक बच्चे का एक टेस्ट में मैंने स्कोर देखा था, याद ही नहीं आ रहा मुझे, शायद 108 के ऊपर ही था, ठीक है, जहाँ तक मुझे याद है 108 या ट्रिपल वन था, ऐसा कुछ स्कोर था। ये बताओ अभी से ये स्कोर आ रहे हैं तो यार ये तो बहुत अच्छी बात है। एक बच्चे के आए हैं 98 के आसपास मार्क्स, ठीक है। तो ऐसे स्कोर वगैरह आ रहे हैं, आप लोग भी अच्छे से पढ़ते रहो। और देखो हर चीज़ को लेके चलना है। अगर आपने मैथ को साइड में छोड़ा हुआ है ना, मैं कॉन्टीन्यूसली बोल रहा हूँ, मैंने आपसे एस आई सी आई पढ़ने को बोला था, आपने पढ़ा कि नहीं पढ़ा? अगर अभी तक पढ़ना चालू नहीं किया है ना तो S I C I complete करो, इसके बाद मैं एवरेज भी करने को दूंगा। बेसिक बेसिक तो निपटाओ कम से कम, समझ रहे हो। रीजनिंग भी करनी है क्योंकि 24 की आनी है मैथ। मैथ को जो यहाँ पे अंडर एस्टिमेट करेगा ना वो यार उसे घाटा देखने को मिलेगा, ठीक है ना। क्योंकि आपको अब मुझे ना आपसे बस यही नहीं चाहिए कि यार सिलेक्शन ले लो ये ले लो, मुझे मैंने क्या बोला, टारगेट हंड्रेड प्लस लेके आना है, ठीक है। तो सब लोग करो, कोशिश करते रहो अपनी तरफ से। अब देखो एक चीज़ होती है कि आप पढ़ रहे हो पढ़ रहे हो पढ़ रहे हो, एक चीज़ होती है कि आप खुद से कॉम्पीट कर रहे हो। अगर आज तो देखो यार होता क्या है ना, क्या है कि आप लोगों की थोड़ी सी अप्रोच ही गलत है। देखो कहाँ तक लिख दिया आज, देखो यहाँ पे अगर मैं आपसे बात करूं, जैसे सपोज करो आपका ये था डे वन पे लेवल, अगर आपका डे वन पे लेवल ये था तो आप देखो कि यार चार दिन के बाद या फिर पाँच दिन के बाद मेरा लेवल बढ़ा है या नहीं बढ़ा है। हर दिन आपको खुद को बेस्ट करना है, ये नहीं कि उसे ये आता है, इसे ये आता है, इसे ये आता है, उसको वो आता है, ये नहीं करना है। आपको अपने ऊपर काम करना है ना कि डे वन पे अगर मैं यहाँ था तो अगले दिन मैं अपने आप को थोड़ा सा और ऊपर उठाऊंगा, डे टू पे मैं यहाँ पहुंचूंगा, डे थ्री पे यहाँ, डे फोर पे यहाँ। तो अल्टीमेटली आप एट लास्ट जो है अगर अपने आप से ही कॉम्पीट करते जाओगे ना, हर दिन कुछ ना कुछ नया सीखोगे, तो एट the end आपको बिल्कुल आप देखना रिजल्ट आपका खराब आए ऐसा हो ही नहीं सकता, ठीक है। रिजल्ट पे तो कोई रिजल्ट की कोई बात ही नहीं। आपको अगर आप अपने खुद पे आप काम करोगे ना, हर दिन हर दिन अपने आप की नॉलेज इंप्रूव करोगे, तो at the end of the day आपको देखने को मिलेगा कि यार मैं तो मतलब काफ़ी अच्छा काम कर रहा हूँ, और आपको जो सेटिस्फैक्शन का लेवल आपके अंदर आएगा।
वो भी मतलब अलग ही लेवल का होगा, ठीक है। तो अपने आप उससे आपको कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा। खैर यार, सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.